वक्त एक बड़ी खबर भोपाल से आ रही है। बच्चियों के अपहरण के मामले से जुड़ी हुई ये खबर, एक बड़ा अपडेट आ रहा है। मानव तस्करी, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के एक बड़े अंतर्राज्यीय गिरोह का खुलासा हुआ है। पूरे देश में अपहरणकर्ताओं का जाल फैला हुआ है। बच्चियों का अपहरण कर ये दूसरे राज्यों में बेच देते थे। पुलिस ने मानव तस्करी की धारा इन पर लगाई है। महिला डॉक्टर भी इनमें शामिल है और सरदार को पकड़ने के लिए, महिला डॉक्टर और सरदार दोनों को पकड़ने के लिए दिल्ली पुलिस जाएगी। जी हां, महिला डॉक्टर और सरदार ने बच्चों की डिमांड की थी, ये खबर आ रही है। दो अन्य बच्चों के परिजनों की तलाश कर रही है पुलिस। आरोपियों की पांच दिन की रिमांड मांगेगी पुलिस। भोपाल में कन्या भोज के बहाने इन्होंने बच्चियों का अपहरण किया था, तभी ये नजर में आए थे। सीसीटीवी के जरिए इनकी तलाश की गई। आखिरकार काफी सीसीटीवी के फुटेज तलाशने के बाद पुलिस इन आरोपियों तक पहुंची और जब देखा इनके पास ये दो बच्चियां तो मिली, इनके बाल मुंडवा दिए गए थे ताकि इनकी पहचान न हो सके, लेकिन इनके साथ ही साथ दो और बच्चियां इनके साथ मिली हैं। वो दो बच्चियां बाहर से ये भी अपहरण करके लाए थे, इस बात की भी जानकारी मिली है। पुलिस अब उनके परिजनों को ढूंढने का प्रयास कर रही है और पता कर रही है कि ये कहां से इन बच्चों को अपहरण करके लाया गया था। और ये बड़ी खबर आ रही है। इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी दीपक द्विवेदी जुड़ चुके हैं, उनसे बातचीत करेंगे। दीपक, देखिए बड़ी खबर यह है कि केवल भोपाल में इन्होंने इस कांड को अंजाम नहीं दिया, बल्कि ये कहा जा रहा है कि एक बड़ा गिरोह है जो देशव्यापी स्तर पर ये काम कर रहा है। कितना जो इनके तार कहां कहां तक फैले हुए हैं?
जी ललित, बता दूं कि केरल, हरियाणा और दिल्ली, इन तीनों जगह से तो इनके तार सामने आ चुके हैं, क्योंकि ये जो पांच आरोपी है इन तीनों जगह से कनेक्शन है इनका। और जो दो बच्चियां इनके पास से मिली है, एक तीन महीने की और एक करीब पाँच साल की बताई जा रही है, वह दोनों ही दिल्ली की रहने वाली हैं। पुलिस ने अंदेशा लगा लिया है। इसके अलावा उन दोनों के परिजनों की पुलिस तलाश तो करेगी, इसके अलावा जो इन पुलिस ने इनके मोबाइल के रिकॉर्डिंग के आधार पर यह भी पता किया है कि एक डॉक्टर महिला जो दिल्ली में रहती है और एक सरदार जिनके यहाँ बच्चे नहीं थे, उन्होंने उन्होंने इनसे बच्चों की डिमांड की थी और कैसे इन बच्चों को लेके आना, उनके लगातार कन्वर्सेशन चल रहे थे। यह भी पूरे उनके मोबाइल में पुलिस ने फोरेंसिक जांच में पाया है। इसके अलावा अभी पुलिस ने इन्हें भोपाल के जिला न्यायालय में अभी अभी तत्काल इनकी हियरिंग चल रही है अंदर और पेश किया है। अब यह देखना होगा कि पुलिस का कहना है हम पाँच दिन की रिमांड मांगेंगे और इन्हें कितने दिन की रिमांड मिलती है। इसके अलावा एक पुलिस की टीम तैयार की जाएगी जो दिल्ली पहुंचेगी और उस डॉक्टर और उस सरदार के पास जाएगी जिन्होंने बच्ची बच्चों की डिमांड की थी और कितने पैसे में इनकी बातचीत हुई थी। यह सब उन दोनों के पकड़ाने के बाद ही पता चल पाएगा। फिलहाल करीब इनसे भी पुलिस छत्तीस घंटे से ऊपर से पूछताछ कर रही है, पर अभी तक इन आरोपियों ने कोई भी ऐसे राज नहीं उगले हैं कि आखिरकार ये बच्चियों को अपहरण क्यों करते थे। अब यह देखना होगा कि इन्होंने पिछले दिनों ऐसे और कहां-कहां पर कितनी जगहों पर ये अपहरण की वारदात को अंजाम दिया है। अब यह यह भी दूसरा देखना होगा कि पुलिस को कितने दिनों की आज रिमांड मिलती है। ललित,
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे दीपक इस पूरी जानकारी के लिए। निश्चित तौर पर एक बड़ी खबर है, बड़ा अपडेट है जैसे कि आप दे रहे थे। आ, पुलिस को भी एक बड़ी कामयाबी मिली अगर इनके तार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जुड़े हुए हैं या फिर इस देश में जगह जगह फैले हुए हैं तो उस गिरोह का पर्दाफाश होना बेहद जरूरी है। तो बच्चियों के अपहरण के मामले में आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया है। पुलिस ने पांच आरोपियों को कोर्ट में पेश कर दिया है और बंसल न्यूज पर इन आरोपियों ने कहा है कि अन्य जो दोनों बच्चे हैं वो मेरे हैं, अन्य दोनों बच्चे हैं मेरे, हमने अपहरण नहीं किया, इलाज के लिए लेकर गए थे। पुलिस कोर्ट से इन आरोपियों का पांच दिनों का रिमांड मांगेगी। तो आरोपियों से हमारे संवाददाता ने बात करने की कोशिश की, आइए सुनाते हैं आपको।
अपहरण मामले में आखिरकार अब पुलिस कोर्ट में आरोपियों को लेकर पहुंच गई है। बीते शनिवार को अपहरण केस का कोतवाली थाना क्षेत्र से मामला सामने आया था, जिसके सीसीटीवी फुटेज भी सामने आए थे और इस पूरे मामले में पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया था और आईपी कार समेत चार विदेशी डॉग भी बरामद किए गए थे। इसके अलावा दो अन्य और बच्चियां अपहरण की बताई जा रही हैं, जिन्हें पुलिस ने बरामद किया। क्यों किया था आपने बच्चियों का अपहरण?
मैंने अपहरण नहीं करा सर।
क्यों, फिर क्या हुआ?
उन बच्चों को बचाया था।
किसने,
इन बच्चियों ने दोनों, मैं थी भी नहीं वहाँ पे।
कैसे कैसे क्या हुआ बताएं तो, आप पक्ष तो रखें।
सर एक मिनट।
क्यों, क्यों और दो और बच्चियां हैं, वो किसकी हैं वो बच्चियां?
सर मैं मेरी बच्ची है सर।
ये देख सकते हैं कि ये इन आरोपियों को जो है आज पे, पेश किया जा रहा। जो आ, आ, महिला है जिनका अपहरण किया है, उनका कहना है कि जो दो और बच्चियां बरामद की गई है पुलिस द्वारा वो उसी की है, पर हालांकि वो पुलिस जो है अभी इस पूरे मामले में पुलिस का कहना है, ये दो और आरोपी आप देख सकते हैं, इन दो और आरोपियों को देखिए, इन्हें भी पुलिस ने उसी केस में गिरफ्तार किया है और हम इनसे भी एक बार पूछने का प्रयास करेंगे। सर, क्यों क्यों किया अपहरण बच्चों का? क्यों क्यों अपहरण करते थे? तो ये, ये, ये देख सकते हैं पुलिस जो है इन्हें पेश कर रही है, हालांकि इन्होंने कुछ नहीं बोला। और जो दूसरी महिला है उन्होंने जरूर कहा है कि जो है दोनों बच्चियां मेरी है, पर हालांकि पुलिस की पूछताछ में वो एक कबूल नहीं कर रही हैं और पुलिस भी यह मान रही है जो दोनों बच्चियां वो अभी अपहरण की गई बच्चियां हैं। पूरे मामले में कितने दिन की रिमांड लेती है, मांगती है और कितने दिन की पुलिस को रिमांड मिलती है। बंसल न्यूज़ के लिए वीडियो जर्नलिस्ट पुरुषोत्तम मिश्रा के साथ दीपक द्विवेदी, भोपाल।
और चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। रायपुर से बड़ी खबर आ रही है। कांग्रेस।